प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा नोटबंदी के ऐलान के पांच साल हो चुके हैं। आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में नोटबंदी का ऐलान किया था, जिसके बाद उसी दिन आधी रात से पाँच सौ और एक हज़ार के नोट चलन से बाहर कर दिए गए थे। तो आइए ऐसे में जानते हैं कि नोटबंदी के बाद इन पांच साल में कितना बदलाव आया है। आंकड़ों पर गौर करें तो नोटबंदी के पांच साल के बाद भी देश में करेंसी नोट का चलन बढ़ता ही जा रहा है। हालांकि इसके साथ ही साथ डिजिटल पेमेंट भी तेजी के साथ लगातार बढ़ रहा है और लोग कैशलेस पेमेंट मोड को अपनाते हुए भी नजर आते हैं। त्योहारों में खासकर ऐसा देखने के लिए मिलता है। नोटबंदी में पाँच सौ और एक हज़ार के नोटों को बंद कर दिया गया था। इसके कुछ दिनों बाद पाँच सौ का नया दो हज़ार रुपए का नोट सरकार ने जारी किया। बाद में दो सौ रुपए का नोट भी शुरू किया गया। नोटबंदी के बाद अगले कई महीनों तक देश में अफरा तफरी का माहौल रहा। लोगों को पुराने नोट जमा करने और नए नोट हासिल करने के लिए बैंकों में लंबी लाइनों में लगना पड़ा और कई लोग इससे काफी ज्यादा खफा नजर आए। कहा गया कि इससे काला धन खत्म होगा और नकदी का चलन कम होगा। रिजर्व बैंक के आंकड़ों के मुताबिक नोटबंदी से पहले चार नवंबर दो हज़ार सोलह को देश में चलने में रहने वाले कुल नोटों का मूल्य सत्रह दशमलव सात चार लाख करोड़ रुपए था, लेकिन ये बढ़ते हुए साल उनतीस अक्टूबर को उनतीस दशमलव एक सात लाख करोड़ रुपए हो गया है। यानी कि नोटबंदी के बाद से अब तक वैल्यू के लिहाज से नोट के सर्कुलेशन में करीब चौसठ फीसदी की बढ़त हुई है। पिछले एक साल में तुलना करें तो तीस अक्टूबर दो हज़ार बीस को सर्कुलेशन में रहने वाले नोटों का मूल्य छब्बीस दशमलव आठ आठ लाख करोड़ रुपए था। यानी कि कोरोना काल में पिछले एक साल में नोट का सर्कुलेशन करीब आठ दशमलव पांच फीसदी बढ़ा है। तो नोटबंदी के पांच साल पूरे हो गए हैं, जिसको लेकर आम जनता की राय जो है वो सोशल मीडिया पर देखने के लिए मिल रही है। दरअसल नोटबंदी का ऐलान इसलिए किया गया था ताकि काले धन को वापस लाया जा सके और जो डिजिटल पेमेंट है उसमें बढ़ावा इजाफा किया जा सके। हालांकि कुछ सालों में ऐसा देखने के लिए भी मिला है। पाँच सौ और एक हज़ार के नोट बंद कर दिए गए थे, उनका चलन पूरी तरह से बंद हो गया था। कुछ महीनों बाद ही पाँच सौ का और दो हज़ार का नोट आया था, उसके बाद दो सौ का नोट भी आया है और जो मूल्य है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। जहां पहले सत्रह प्रतिशत हुआ करता था, अब ये मूल्य बढ़कर उनतीस दशमलव कुछ हो गया है, जिससे सरकार का मानना है कि नोटबंदी से बहुत असर पड़ा है। हालांकि इस दौरान आम जनता को काफ़ी जद्दोजहद करनी पड़ी थी। घंटों लाइन में लगने के बावजूद भी लोग पुराने नोट देकर नए नोट हासिल नहीं कर पा रहे थे।